आज हम बनाने ज़ा रहे हैं कस्टरड पर यह नॉर्मल कस्टरड नहीं है क्योंकि हमने इसमें ना तो कस्टरड पाउडर यूजट किया है ना ही आरारोड नाही कॉन्फलोर और 2 ृरमिल्क पाउडर तो बहीं में बिल्कुल भी यूज नहीं किया है यह हम बना रहे हैं व्रत का कस्टर्ड जो खाने में बहुत टेस्टी है और बनाने में इसको आपको तिर्फ दस मिनट लगेंगे तो रेजिपी शुरू करते हैं नमस्कार मैं हूँ शैली और आप देख रहे हैं भुजे शैली व्रत वाला कस्टर्ड बनाने के लिए एक कडाई में मैंने आधा कप साबुदाना लिया है यह नॉर्मल बाईक वाला साबुदाना है जो किसी भी ग्रॉस्टी शॉप पे आपको आराम से मिल जाएगा अब हमको इसको स्लो गैस्पे करके थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है जिस का कलर तो हमें बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है तीन से चार मिनट हो गए से भूनते हुए तो मैं गैस का फ्रेम बंद कर रही हूं और इसको थ्रौ ठंडा होने देती हूं अब इसको मिक्सी के जार में डालके देखिए ऐसा बारीक सा हमको पाउडर त्यार कर लेना है ध चान लेते हैं जिसे कि जो भी इसमें मोटा कुछ रह गया हो तो हम उसको अलग कर दें यह देखिए बचा हुआ है तो मैं इसे अलग कर रही हूं तो देखिए चानने के बाद हमको इस आब उदाने का एकदम फाइन पाउडर हमें मिल गया है आप इस पाउडर में से दो ट कि इसमें लंब्स वगेरा ना रह जाए और इसको दूद में डालके इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ दिये 10 मिन के लिए तब तक कि हम दूद गरम कर लेते हैं एक कढ़ाई में यह दो कप के बराबर मैंने दूद लिया है जब दूद में उबाल आ जाए तो मैंने इसम अगर आप इसमें कोई सी भी अपनी मन पसंद की चीनी, मिश्री या देसी खांट कुछ भी ऐड़ कर सकते हैं अब इस दूद को मीडियम फ्लेम पर हम तीन से चाल मिनट के लिए पका लेते हैं और यहां पर मैं इसमें डाला वन फूट चमच के बराबर इलाइची पाउड अगर आपकी पास के थागे ना हो आप सिंपल खाने वाला कलर भी डाल सकते हैं और अगर आपकी पषण थाल्दी बहुत अच्छा आप लाईट यलो कलर आ जाता है तो केसर चीनी यह पढ़ चुकी है इसमें और हमको इसको चार से पांच मिनट के लिए पका लेना है अब ही जो साबूदाना हमने भीगोह के रखा था ना वो हमें इसमें डालना है और साबूदाना डालने के बाद हमको इसको लगातार चलाते रहना है नहीं तो हमारे स्कस्टरड में लंप्स पड़ जाएंगे जो कि खाने में अच्छे नहीं लगएगे और गैस का फ्रेम हम को मीडियम ही रखना है बहुत तेस गैस का फ्रेम को नहीं करना है यह देखिए साबुदाने का फावडर डालने के बाद हमें कम से कम 4-5 मिनिट हो गये हैं यह से पकाते हुए तो देखिए गाणा होना शुरू हो गया है यह मैंने 5-6 बदाम ले लिये थ तो आप डालें आपको अच्छा ना लगी तो आप ना डालें तो अब इस स्टेज पर हमने गैस का फ्रेम कर दिया बंद और कस्टर्ड को एक बोल में निकाल के ठंदा होने के लिए छोड़ दिया है आप देखिए अभी यह आपको थोड़ा पत्दा लग रहा है यह थंड कि दिर्के लिए फ्रिज में रख दें एक घंटा फ्रिज में रखने के बाद आप देख सकते हैं कर श्रोड कितना ठिक हो चुका है थंडा होने के बाद अगर आप चाहीं तो आप अपनी मन पसंद का इसमें कोई भी एसंस जैसे वनील एसंस या स्ट्रॉबरी एसंस डाल पर मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ एक मैंने यहां पर थोड़े से सीजनल प्रूट्स लीए है और उनको बारी काटिया है तो अब इसकी प्लेतिं तरते हैं तो ग्लास में मैं यूचे पहले थूछे प्रूट्स दाले उसके बाद थंड़ा थंड़ा कस्टर्ड डाला और फिर से थोड़े से फ्रूट्स इसके उपर डाल दिये हमने फिर थोड़ा सा कस्टर्ड डाला और लास्ट भी इसको अनार के दानों से गार्मिश किया आप चाहें तो आप फ्रूट्स को बोल में डाल के मिक्स कर सकते हैं और उसके बाद इसको सर्फ कर सकते हैं तो लीजिए हमारा बिल्कुल ठंडा ठंडा टेस्टी और एकदम जल्दी बनने वाला ये व्रत का कस्टर्ड टेयार है अगर आपको मेरी रेसिपी बना के पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखके बताईए कि मैं आपके साथ कौन सी रेसिपी शेयर करूँ तो नेक्स रेसिपी तक, गुद बाई